नमस्कार, मैं हूँ निकोल। क्या आप पहले कभी ऐसी स्थिति में रहे हैं जब सिद्धांतों का उल्लंघन होते देखकर भी आप सच बोलने और गलतियाँ बताने का साहस नहीं कर पाते क्योंकि आप अपने रिश्ते बिगाड़कर किसी को खफा नहीं करना चाहते? ऐसा किस तरह के भ्रष्ट स्वभाव के कारण होता है? हमें सच बोलने से कौन रोकता है? इस समस्या को समझने के लिए मैं बहन चेंशी का पत्र पढ़ूँगी जिसका शीर्षक है, सच बोलने से मुझे किस बात ने रोका। नमस्कार झेंगशन, तुमने पिछले पत्र में लिखा था कि तुम जिस बहन की सहयोगी थी वह सिद्धांतहीन, आत्मतुष्ट व निरंकुश थी और तुम उसे ये बताना चाहती थी, लेकिन डर गए कि वह तुम्हारे बारे में गलत राय बनाएगी और तुम साथ काम नहीं कर पाओगी। तुम दुविधा में थी और इस स्थिति का समाधान नहीं जानती थी। मैं तुम्हारी स्थिति समझ सकती हूँ। इस समस्या का मुख्य कारण है शैतानी फलसफों के अनुसार जीना, अपने रिश्ते कायम रखने और दूसरों की नजरों में भला दिखने में लगे रहना। ये चीजें हमें बेबस कर सत्य का अभ्यास करने से डराती हैं। मैं भी पहले ऐसी स्थिति में रह चुकी हूँ, लेकिन ईश वचनों के प्रकाशन से मुझे अपने गलत नजरिए और भ्रष्ट स्वभाव की कुछ समझ मिली। अब मैं थोड़ा बदल चुकी हूँ और दूसरों की गलतियाँ बताने से नहीं झिझकती। मैं अपना अनुभव बताती हूँ, शायद इससे तुम्हें कुछ मदद मिले। मैं झोउ फांग और लियू यांग के साथ कलीसिया का काम करती थी। झोउ फांग अक्सर कार्य की चर्चाओं में हावी रहती थी। बाद में हमारे काम में अच्छे नतीजे नहीं मिलने के कारण अगुआ ने हमारे काम की कमान बहन झांग लिंग को सौंप दी। झांग लिंग हमारे काम में समस्याएँ खोजकर अभ्यास का मार्ग बताने में कामयाब रही। हमें उसके विचार सुनते देखकर झोउ फांग जलने लगी। कार्य की चर्चाओं के दौरान जब झांग लिंग के विचार सही भी होते, झोउ फांग उन्हें पलटने के तरीके ढूँढने में लगी रहती थी, जिससे कार्य की चर्चाएँ जारी रखना मुश्किल हो गया। मैं ये बात झोउ फांग के सामने रखना चाहती थी, फिर सोचा कि साथ मिलकर काम करते समय टकराव लाजमी है, इसलिए मैंने बखेड़ा खड़ा नहीं किया।
झांगलिंग काम की पूरी जांच करती और समस्याएं देखते ही फौरन संगति करती थी, जिससे हमारी कार्य क्षमता बहुत बढ़ गई। लेकिन झोफांग भड़काने लगी कि झांगलिंग अपनी प्रतिष्ठा बढ़ाने, फायदा उठाने और रुतबा बनाने में लगी है। उसके आरोप नीचा दिखाने वाले व आलोचनात्मक होते थे, झगड़े के बीज बोते थे। इस कारण लियू यिंग भी झांगलिंग की विरोधी हो गई। जब मैंने झोंग फांग को अपना रुतबा बचाते और झांगलिंग को नीचा दिखाते देखा तो सोचने लगी कि उसकी समस्या गंभीर है। झोंग फांग मसीह विरोधी स्वभाव दिखाते हुए उसी रास्ते पर चल रही थी। मैं इसके सार पर उसके साथ संगति करना चाहती थी, लेकिन मेरे शब्द जुबान पर आकर अटक गए, मानो मेरे होंठ सिल गए हों। तब मेरी स्थिति तुम्हारे जैसी ही थी। मुझे आशंकाओं ने घेर लिया। डरती थी कि उसे उजागर करने पर वो मेरे बारे में बुरी राय बनाकर मुंह फुला लेगी या झांगलिंग की तरह मुझे भी अलग थलग कर देगी। मैं उसकी समस्या नहीं बताना चाहती थी। मैंने खुद को दिलासा देने के लिए बहाने ढूंढे। वह नाम और रुतबे के पीछे भागने की अपनी कोशिशों से वाकिफ है और खुद को जानती है। स्वभाव रातों रात नहीं बदल सकता। बेहतर होगा कि वह इस बारे में खुद सोचे। इसके बाद हर बार जब भी सोचती कि मैं झोंग फांग को उसकी समस्याएं बताकर मदद नहीं कर रही हूं, तो मुझे बहुत ग्लानि होती थी। मैंने परमेश्वर से प्रार्थना कर मार्गदर्शन मांगा कि मैं अपने भ्रष्ट स्वभाव के कारण बेबस ना रहूं और सच बोलूं। कुछ दिनों में मुझे एक गवाही का वीडियो मिला जिसमें मुख्य पात्र का अनुभव मेरे अनुभव जैसा ही था। वह जिस बहन के साथ काम करती थी वह रुतबे व फायदों की होड़ में लगी रहती थी, जिससे कलीसियाई काम पर असर पड़ रहा था। उसने समस्या की रिपोर्ट अगुआ को देनी चाहिए, पर सहयोगी की नाराजगी के डर से उसने देर कर दी। जब उससे गंभीरता से निपटा गया तब जाकर उसने आत्मचिंतन शुरू किया। फिर उसने ईश वचनों का एक अंश पढ़ा जिसने मुझे हिला दिया। ईश वचन कहते हैं, जो लोग मध्य मार्ग से चिपके रहते हैं वे सबसे भयावह होते हैं। वे किसी का अपमान नहीं करना चाहते। वे लोगों को खुश करने वाले, हामी भरने वाले होते हैं और कोई उनकी वास्तविकता नहीं जान सकता। इस तरह का व्यक्ति एक जीवित शैतान है। इस अंश ने मुझ पर गहरा असर डाला। परमेश्वर ने कहा कि बीच का रास्ता पकड़ने वाले सबसे बुरे, धोखेबाज और नर पिशाच होते हैं। क्या मैं भी बिल्कुल वैसी ही नहीं थी?
मुझे पता था कि झोंगफांग की समस्या गंभीर है और इससे कलीसिया का काम बिगड़ रहा था। उसे फौरन चेतावनी देना जरूरी है। लेकिन उसकी नाराजगी के डर से चुप्पी साध कर मैंने कलीसिया के कार्य की रक्षा नहीं की। मैं ऐसी इंसान थी जो बीच के रास्ते पर चल रही थी जो परमेश्वर को ना पसंद है। मेरे लिए ये स्वीकारना मुश्किल था, इसलिए मैंने अब कभी धोखेबाज चापलूस ना बनने का फैसला किया। मुझे सिद्धांत कायम रख कलीसियाई कार्य की रक्षा करनी थी और झोंगफांग को उसकी समस्या बताने के लिए वक्त निकालना था। लेकिन झोंगफांग ने पहले मेरी समस्याएं बताकर मुझे सकते में डाल दिया। उसने कहा कि मैं रुतबे के पीछे भाग रही हूँ, लोगों को डांटने के लिए उसका इस्तेमाल कर रही हूँ। अपनी समस्याओं की गंभीरता देखते हुए उसकी समस्याएं बताने की हिम्मत नहीं हुई। मैंने जो कुछ कहना चाहा था उसे भूल गई और उसके नाम व रुतबे के पीछे भागने या मसीह विरोधी रास्ते पर चलने के बारे में चुप रही। फिर उसने मुझसे पूछा कि क्या मुझे भी उसमें कोई समस्या दिखती है ताकि वह उन्हें सुधार सके। मैंने बेमानी से कहा, तुम में कोई समस्या नहीं। कहने के लिए तो सच में बहुत कुछ था, पर मैं साहस नहीं कर पाई। डरती थी कि वो सोचेगी मैं बदला ले रही हूं और अगर उसे मेरी बात बुरी लगी तो साथ में काम करना मुश्किल हो जाएगा। लिहाजा उसकी छवि बचाने की खातिर मैंने कुछ नहीं कहा। इसके बाद मैं ग्लानि से भरकर खुद को धिक्कारने लगी। मुझे लगा मैं कितनी बुज़दिल हूं। मैं सत्य का अभ्यास करने के बारे में चंद ईमानदार लफ्ज भी ना कह पाई। कुछ दिन तक मैं ठीक से खा या सो नहीं सकी और सभाओं में भी शांत नहीं रह पाई। मैंने प्रार्थना की, हे परमेश्वर, मैं अपनी बहन की समस्याएं देखने पर भी नाराजगी के डर से कुछ नहीं बोल पाई। मैं इतनी बुज़दिल और स्वार्थी हूं। मैं ऐसी नहीं बने रहना चाहती। कृपया न्याय का बोध रखने वाली एक इंसान बनने में मेरा मार्गदर्शन करो। इसके बाद मैंने ईश वचनों के कुछ अंश पढ़े। लोगों की कमजोरी पर प्रहार मत करो और कभी उनकी कमियां उजागर मत करो। ये वाक्यांश लोगों के साथ बातचीत करने के उस तरीके को बयां करता है जो शैतान ने लोगों के मन में बिठा दिया है। इसका मतलब है कि जब तुम लोगों से बातचीत करते हो तो तुम्हें उन्हें कुछ छूट देनी चाहिए। तुम्हें दूसरों के साथ बहुत कठोर नहीं होना चाहिए। तुम उनके पिछले दोषों को प्रकट नहीं कर सकते। तुम्हें उनकी गरिमा बनाए रखनी होगी। तुम उनके साथ अपने अच्छे संबंध नहीं बिगाड़ सकते। तुम्हें उनके प्रति क्षमाशील होना चाहिए इत्यादि।
सदाचार के बारे में ये कहावत मुख्य रूप से जीने के लिए एक प्रकार के जीवन दर्शन का वर्णन करती है, जो मनुष्यों के बीच बातचीत को निर्धारित करती है। जीवन जीने के दर्शनों में एक सिद्धांत है जो कहता है, अच्छे दोस्तों की गलतियों पर खामोश रहने से दोस्ती अच्छी और लंबी होती है। इसका मतलब है कि मैत्रीपूर्ण संबंध बनाए रखने के लिए अपने मित्र की समस्याओं के बारे में चुप रहना चाहिए, भले ही वे स्पष्ट दिखें। दूसरे की गरिमा पर हमला ना करने या उनकी कमियाँ उजागर ना करने के सिद्धांत बनाए रखने चाहिए। लोगों को एक दूसरे को धोखा देना चाहिए, एक दूसरे से छिपाना चाहिए, एक दूसरे के साथ साजिश करने में लिप्त होना चाहिए। और हालाँकि वे स्पष्ट रूप से जानते हैं कि दूसरा व्यक्ति किस तरह का है, पर वे इसे सीधे तौर पर नहीं कहते, बल्कि अपने मैत्रीपूर्ण संबंध बनाए रखने के लिए शातिर तरीके अपनाते हैं। ऐसे संबंध व्यक्ति क्यों बनाए रखना चाहेगा? यह इस समाज में समूह के भीतर दुश्मन ना बनाना चाहने के लिए होता है, जिसका अर्थ होगा खुद को अक्सर खतरनाक स्थितियों में डालना। चूँकि तुम नहीं जानते कि तुम्हारे द्वारा किसी की कमियाँ उजागर किए जाने या चोट पहुँचाए जाने के बाद दुश्मन बनकर वह तुम्हें किस तरह से नुकसान पहुंचाएगा, और चूँकि तुम खुद को ऐसी स्थिति में नहीं डालना चाहते, इसलिए तुम जीवन जीने के दर्शनों के ऐसे सिद्धांत इस्तेमाल करते हो, लोगों की कमजोरी पर प्रहार मत करो और कभी उनकी कमियाँ उजागर मत करो। इसके आलोक में अगर दो लोगों का संबंध ऐसा है तो क्या वे सच्चे दोस्त माने जा सकते हैं? नहीं, वे सच्चे दोस्त नहीं होते। वे एक दूसरे के विश्वास पात्र तो बिल्कुल नहीं होते। तो ये वास्तव में किस तरह का संबंध है? क्या ये एक मूलभूत सामाजिक संबंध नहीं है? ऐसे सामाजिक संबंधों में लोग अपनी भावनाएँ जाहिर नहीं कर सकते, ना ही गहन विचार विनिमय कर सकते हैं, ना वे जो चाहते हैं वह कह सकते हैं, ना ही जो उनके दिल में होता है या जो समस्याएँ वे दूसरे में देखते हैं या ऐसे शब्द जो दूसरे के लिए लाभदायक हों उन्हें जोर से कह सकते हैं। इसके बजाय वे कर्णप्रिय शब्दों का चयन करते हैं ताकि दूसरे को चोट ना पहुँचे। वे दुश्मन नहीं बनाना चाहते। इसका लक्ष्य अपने आसपास के लोगों को खतरा ना बनने देना है। जब कोई उनके लिए खतरा नहीं बन रहा होता तो क्या वे अपेक्षाकृत आराम और शांति से नहीं रहते? क्या लोगों की कमजोरी पर प्रहार मत करो और कभी उनकी कमियाँ उजागर मत करो, इस वाक्यांश का प्रचार करने में लोगों का यही लक्ष्य नहीं है?
स्पष्ट रूप से यह अस्तित्व का एक शातिर, कपटपूर्ण तरीका है जिसमें रक्षात्मकता का तत्व है और जिसका लक्ष्य आत्मसंरक्षण है। इस तरह जीने वाले लोगों का कोई विश्वास पात्र नहीं होता, कोई करीबी दोस्त नहीं होता जिससे वे कुछ भी कह सकें। वे एक दूसरे के साथ रक्षात्मक होते हैं, हिसाब लगाते और रणनीतिक होते हैं। दोनों ही उस रिश्ते से जो चाहते हैं वह लेते हैं। क्या ऐसा नहीं है? इसके मूल में लोगों की कमजोरी पर प्रहार मत करो और कभी उनकी कमियाँ उजागर मत करो का लक्ष्य दूसरों को ठेस पहुँचाने और दुश्मन बनाने से बचना है। किसी को चोट ना पहुंचाकर अपनी रक्षा करना है। यह खुद को चोट पहुँचने से बचाने के लिए अपनाई जाने वाली तकनीक और तरीका है। सार के इन विभिन्न पहलुओं को देखते हुए क्या लोगों के सद्गुण से ये अपेक्षा करना कि लोगों की कमजोरी पर प्रहार मत करो और कभी उनकी कमियाँ उजागर मत करो एक उच्च नीति है? क्या ये सकारात्मक है? नहीं। तो फिर यह लोगों को क्या सिखा रहा है कि तुम्हें किसी को परेशान नहीं करना चाहिए या किसी को चोट नहीं पहुंचानी चाहिए, वरना तुम खुद चोट खाओगे। और ये भी कि तुम्हें किसी पर भरोसा नहीं करना चाहिए। अगर तुम अपने किसी अच्छे दोस्त को चोट पहुंचाते हो तो दोस्ती धीरे-धीरे बदलने लगेगी। वे तुम्हारे अच्छे करीबी दोस्त ना रहकर गली से गुजरने वाले अजनबी या तुम्हारे दुश्मन बन जाएँगे। लोगों को इस तरह सिखाने से कौन सी समस्याएँ हल हो सकती हैं? भले ही इस तरह से कार्य करने से तुम शत्रु नहीं बनाते और कुछ शत्रु कम भी हो जाते हैं, तो क्या इससे लोग तुम्हारी प्रशंसा और अनुमोदन करेंगे और हमेशा तुम्हारे मित्र बने रहेंगे? क्या यह सद्गुण के मानक को पूरी तरह से हासिल करता है? अधिक से अधिक यह जीने का एक फलसफा मात्र है। ईश वचन बताते हैं कि लोगों की कमियों का मजाक नहीं उड़ाना चाहिए। यह एक धूर्त सांसारिक फलसफा है जिसे लोगों के मन में शैतान ने भरा है। ऐसे फलसफे को अपना लेने के बाद लोग एक दूसरे का इस्तेमाल करते, चालें चलते और नाराज करने से डरते हैं। वे ना तो खुलकर बोलने और ना ही सच बताने का साहस करते हैं। वे धूर्त और धोखेबाज बन जाते हैं। मैं भी लोगों की कमियों का मजाक नहीं उड़ाना चाहिए वाले फलसफे को जीने लगी थी। मैं जानती थी झोंगफांग झांगलिंग से जलती है। वह उसे नीचा दिखाकर अलग थलग कर रही है। इस समस्या का सार बहुत गंभीर होने से हमारा काम बिगड़ रहा है और ये झोंगफांग को बताना जरूरी है।
लेकिन मुझे लगा कि उसकी कमियाँ उजागर करके मैं उसे शर्मिंदा कर रही होंगी। मुझे चिंता थी कि वह मुझे बुरी इंसान मान मेरे साथ ठीक से काम नहीं करेगी। इसलिए आपसी संबंध कायम रखने के लिए मैं चुप रही और बात को टालकर खुद से समझौता कर लिया। मैंने उसकी करतूतों का सार और दुष्परिणाम बताने के लिए ईश वचनों पर भरोसा नहीं किया। जब उसने पूछा कि क्या मैंने उसमें भ्रष्टता देखी है, तो ये जानकर भी कि उसमें समस्याएँ हैं जो मैंने बताई नहीं हैं, मैंने झूठ बोल दिया कि वह ठीक कर रही है। मैं सफेद झूठ बोल रही थी और उसे मूर्ख बनाकर धोखा दे रही थी। झोंफांग झांगलिंग को नीचा दिखा रही थी, लेकिन मैं चापलूस बनकर बस चुप ही रही। मैं सत्य का अभ्यास या कलीसियाई कार्य की रक्षा नहीं कर रही थी। मैं धूर्त और धोखेबाज थी। परमेश्वर चाहता है कि हम ईमानदार बनें और एक दूसरे के साथ निष्कपट व्यवहार करें। अगर हम देखें कि दूसरों में भ्रष्ट स्वभाव है और वे सिद्धांतों का उल्लंघन कर रहे हैं तो हमें मदद की पेशकश करके करुणा दिखानी चाहिए। लेकिन मैं तो शैतानी फलसफे को जी रही थी। किसी को गलत रास्ते पर चलते देख मैंने मदद नहीं की। मुझमें करुणा नहीं थी। दूसरों की समस्याएँ उजागर नहीं की और डरती रही कि खरा बोलने से मेरे लिए मुसीबत खड़ी हो जाएगी। दूसरों की समस्याएँ देखकर भी चुप रही ताकि अपने हितों के लिए किसी को दुश्मन ना बनाऊँ। मैंने हमेशा दूसरों की तारीफ और चापलूसी की। हालाँकि ऐसा लगता था कि लोगों के साथ मेरा तालमेल है, लेकिन आपसी मेलजोल में मैं डरी रहती थी और धोखा देकर उनका इस्तेमाल कर रही थी। ये कैसे सामान्य रिश्ते हैं? ये कैसी सच्ची दोस्ती है? मुझमें कोई नेक नियति नहीं थी। मैं सोचा करती थी कि लोगों की कमियों का मजाक नहीं उड़ाना चाहिए कि विचार पर चलना बढ़िया है, जिससे मैं सुरक्षित रहूँगी और ना कोई नाराज होगा, ना ही दुश्मन बनेगा। लेकिन ईश्वचनों ने मुझे समझाया कि लोगों की कमियों का मजाक नहीं उड़ाना चाहिए जैसे मूल्य असल में शैतानी तरीके हैं और ये लोगों को भ्रष्ट करते हैं। ये हमें अपनी सुरक्षा के लिए प्रेरित कर बेहद स्वार्थी और धोखेबाज बनाते हैं। जब दूसरे लोग गलत राह पर चलकर कार्य को प्रभावित करते हैं तो ये तरीके हमें आलोचना नहीं करने देते हैं। मुझमें बिल्कुल भी करुणा और मानवता नहीं थी। मैंने ईश वचनों का एक और अंश पढ़ा।
परिस्थितियाँ चाहे कुछ भी हों, जब तक तुम शैतान के भ्रष्ट स्वभाव से बंधे हो, उससे नियंत्रित और शासित हो, तुम जो कुछ भी जीते हो, जो कुछ भी प्रकट करते हो और जो कुछ भी व्यक्त करते हो, या फिर तुम्हारी भावनाएँ, विचार, दृष्टिकोण और तुम्हारे काम करने का तरीका सभी शैतान के हैं। ये सभी चीजें सत्य का उल्लंघन करती हैं, परमेश्वर के वचनों और सत्य की शत्रु हैं। तुम परमेश्वर के वचनों और सत्य से जितने दूर होते हो, उतने ही अधिक तुम शैतान के जाल में फंसते जाते हो और उसमें उलझ कर रह जाते हो। एक ओर तो लोग भ्रष्ट स्वभाव द्वारा नियंत्रित होते हैं और शैतान के जाल में जीते हैं, अपने आसपास होने वाली समस्याओं को हल करने के लिए शैतान द्वारा दिए गए विभिन्न तरीकों, विचारों और दृष्टिकोणों को अपनाते हैं। वहीं दूसरी ओर लोग आज भी परमेश्वर से सुख शांति पाने की आशा रखते हैं, लेकिन चूँकि वे हमेशा शैतान के भ्रष्ट स्वभाव से बंधे रहते हैं और उसके जाल में फंस जाते हैं, होशपूर्वक विरोध करने और खुद को मुक्त करने में असमर्थ होने के कारण वे परमेश्वर के वचनों और सत्य के सिद्धांतों से दूर हो जाते हैं। परिणाम स्वरूप लोग कभी भी परमेश्वर द्वारा प्रदान किए गए सुख, प्रसन्नता, शांति और आशीष प्राप्त नहीं कर पाते। लोग आखिर में किस अवस्था में रहते हैं? हालाँकि वे सत्य का अनुसरण करना चाहते हैं, लेकिन उसमें सफल नहीं हो पाते। वे अपने कर्तव्यों का पालन करना चाहते हैं, लेकिन परमेश्वर की अपेक्षाओं को पूरा नहीं कर पाते, बल्कि जहाँ हैं वहीं अटके रह जाते हैं। ये बहुत ही पीड़ादायक स्थिति है। लोग ना चाहते हुए भी शैतान के भ्रष्ट स्वभाव में जीते हैं। वे इंसानों के बजाय पिशाचों की तरह अंधेरे कोनों में रहते हैं, शर्मनाक और दुष्ट हथकंडे तलाशते हैं ताकि अपनी कठिनाइयों का समाधान कर सकें। सच तो ये है कि अपने मन की गहराई में लोग अच्छा बनने के इच्छुक होते हैं और प्रकाश के लिए तड़पते हैं। वे आदर के साथ मनुष्य के रूप में जीने की उम्मीद करते हैं। वे सत्य का अनुसरण करना और जीने के लिए परमेश्वर के वचनों पर भरोसा करके जीने की उम्मीद भी करते हैं। परमेश्वर के वचनों को अपना जीवन और वास्तविकता बनाना चाहते हैं, लेकिन सत्य को कभी अभ्यास में नहीं ला पाते। हालाँकि वे कई सिद्धांतों के जानकार होते हैं, लेकिन कभी अपनी समस्याओं का समाधान नहीं कर पाते। लोग इस दुविधा में फंसकर आगे जा नहीं पाते और पीछे वे जाने को तैयार नहीं होते। वे वहीं अटके रहते हैं और अटके रहने का एहसास एक पीड़ा होती है, जबरदस्त पीड़ा। लोग स्वयं सत्य स्वीकार नहीं पाते और परमेश्वर के वचनों को अभ्यास में नहीं ला पाते, लेकिन फिर भी मन में प्रकाश के लिए तरसते हैं। वे परमेश्वर के वचनों और सही मार्ग को छोड़ने को तैयार नहीं होते।
मगर वे अपने शैतानी भ्रष्ट स्वभाव के बंधनों और नियंत्रण से मुक्त होने में असमर्थ होते हैं। अंततः वे केवल पीड़ा में ही जीते रहते हैं, उनके अंदर कोई वास्तविक सुख नहीं होता। ईश वचनों से मैंने देखा कि मेरे चुप रहने का कारण ये था कि मुझे लगता था लोगों की कमियों का मजाक नहीं उड़ाना चाहिए और अच्छे दोस्तों की गलतियों पर खामोश रहने से दोस्ती अच्छी और लंबी होती है। ये सकारात्मक सिद्धांत है। मुझे लगता था कि इसी को करुणा कहते हैं और इससे मैं सुरक्षित रहकर नुकसान से बची रहूंगी। मेरी दादी ने सिखाया था कि दूसरों से मिलते जुलते हुए उनकी कमियां ना बताऊं, वरना मैं अपने लिए मुसीबत खड़ी कर समाज में अपनी जगह नहीं बना पाऊंगी। मुझे लगता था कि उनकी बात में दम है, इसलिए मैं दूसरों की कमियां बताने से बचती थी और उनकी समस्याएं उजागर नहीं की। अपने दोस्तों से मेरी गाढ़ी छनती थी और सोचती थी कि सामाजिक मेलजोल का रहस्य यही है। मुझे लगता था कि जीवन जीने का यही सराहनीय तरीका है और अगर मैं इन मूल्यों पर टिकी ना रही तो अच्छी इंसान भी नहीं रहूंगी। सदस्यों से मेलजोल के दौरान मैं इन्हीं शैतानी फलसफों पर निर्भर रहती थी। मैंने दूसरे लोगों को सिद्धांतों का उल्लंघन करते देखा था। बखूबी जानती थी कि मुझे इनकी आलोचना करके मदद करनी होगी, लेकिन मैं इन शैतानी फलसफों में फंसकर दूसरों की आलोचना नहीं कर पाई। यह शैतानी फलसफा ऐसा जाल था जिसमें जकड़ कर मैं जड़ बन गई और अपना दिल भी मेरे वश में नहीं रहा। हमारे काम में बहुत अच्छे नतीजे नहीं मिल रहे थे, तो कलीसिया ने झांग लिंग को हमारे मार्गदर्शन के लिए भेजा। ये कलीसिया के कार्य के लिए हितकर था, लेकिन झांग लिंग को जिम्मेदारियां लेते और अपने काम में मेहनती और प्रभावी देखकर झोंग फांग ने उसका सहयोग करना तो दूर रहा, उस पर रुतबे और त्वरित लाभों के पीछे भागने का आरोप लगा दिया। उसे नीचा दिखाया और उसकी सकारात्मकता पर भी चोट की। उसने मेरे और लियू यिंग के सामने झांग लिंग की आलोचना की ताकि उसे अलग थलग करने में हम उसका साथ दें। झोंग फांग ने रुतबे की खातिर झांग लिंग को अलग थलग कर उस पर वार किया। यह कोई सामान्य भ्रष्टता नहीं थी, यह मसीह विरोधी स्वभाव था। सहयोगी होने के नाते मुझे अपनी जिम्मेदारी निभाकर उसकी गलती बतानी चाहिए थी, लेकिन मैं सहयोगी जैसी बिल्कुल भी पेश नहीं आई और इससे हमारे काम पर असर पड़ा। मुझे भारी अपराध बोध हुआ। ऐसी खुदगर्ज और गैर जिम्मेदार होने के कारण मैं खुद से नफरत करने लगी।
झोंगफांग की समस्या नहीं बताने से उसके मन में मेरे लिए दुर्भावना नहीं थी और हमारे रिश्ते कायम थे। लेकिन मैं जानती थी कि मैंने सत्य का अभ्यास ना करके परमेश्वर को नाराज किया है। मैंने खोज जारी रखी। दूसरों की समस्याएँ देखकर मैं उन्हें उजागर क्यों नहीं कर पाई? मैंने परमेश्वर के वचन पढ़े। कभी दूसरों की कमियाँ उजागर मत करो। वाक्यांश में उजागर शब्द अच्छा है या बुरा? क्या उजागर शब्द अर्थ का एक स्तर है जो लोगों के परमेश्वर के वचनों में प्रकट या उजागर होने के संदर्भ में है? ऐसा नहीं है। जहाँ तक मेरी समझ है, इंसानी भाषा में उजागर शब्द का मतलब ये नहीं है। अधिकतर इसका अर्थ दुर्भावनापूर्ण तरीके से लोगों की प्रकृति को उजागर करना, उनकी समस्याओं और कमियों को या कुछ ऐसी बातों और व्यवहार को प्रकट करना होता है जो दूसरों को ज्ञात नहीं होती। साथ ही पृष्ठभूमि में चल रहे षड्यंत्रों या विचारों और दृष्टिकोण को भी प्रकट करना होता है। कभी दूसरों की कमियाँ उजागर मत करो, वाक्यांश में उजागर शब्द का यही अर्थ है। यदि दो लोगों में अच्छी बनती है और वे विश्वास पात्र हैं, उनके बीच कोई बाधा नहीं है और उन्हें लगता है कि वे एक दूसरे से लाभ और सहायता प्राप्त कर सकते हैं, तो उनके लिए सबसे अच्छा यही होगा कि वे एक साथ बैठें, खुलेपन और ईमानदारी से एक दूसरे की समस्याओं को स्पष्ट रूप से समझाएँ। ये उचित है और दूसरे की कमियों को उजागर करना नहीं है। यदि तुम्हें किसी व्यक्ति में समस्याएँ दिखती हैं, लेकिन दिख रहा है कि वह व्यक्ति अभी तुम्हारी सलाह मानने को तैयार नहीं है, तो झगड़े या संघर्ष से बचने के लिए उससे कुछ ना कहो। यदि तुम उसकी मदद करना चाहते हो तो तुम पहले उससे पूछ सकते हो, मुझे लगता है कि तुम में कुछ समस्या है और मैं तुम्हें थोड़ी सलाह देना चाहता हूँ। पता नहीं तुम मानोगे या नहीं। यदि मानोगे तो मैं तुम्हें बता सकता हूँ। यदि नहीं मानना चाहते हो तो मैं फिलहाल उसे अपने तक ही रखूँगा और कुछ नहीं बोलूँगा। अगर वह कहता है मुझे तुम पर भरोसा है, तुम जो भी कहते हो वह उचित है, मैं हर बात मानने को तैयार हूँ, तो इसका मतलब है कि तुम्हें अनुमति मिल गई है और तुम एक-एक कर उसकी समस्याएँ बता सकते हो। वह न केवल तुम्हारी बातों को पूरी तरह से मानेगा, बल्कि इससे उसे फायदा भी होगा और इस सब के बावजूद तुम दोनों एक सामान्य संबंध बनाए रख पाओगे। क्या यह एक दूसरे के साथ ईमानदारी से व्यवहार करना नहीं है?
यह दूसरों के साथ बातचीत करने का सही तरीका है। यह दूसरे की कमियों को उजागर करने जैसा नहीं है। जैसा कि वाक्यांश में कहा गया है, दूसरों की कमियों को उजागर ना करना, इसका क्या अर्थ है? इसका अर्थ है दूसरों की कमियों के बारे में बात ना करना, उन समस्याओं के बारे में बात ना करना जिस पर व्यक्ति के लिए बात करना निषिद्ध है, किसी समस्या के सार को उजागर ना करना और उसे बहुत स्पष्ट रूप से प्रकट ना करना। इसका अर्थ है ऊपर से कोई टिप्पणी करना, ऐसी बातें कहना जो हर कोई कहता रहता है, वही बातें कहना जो वह व्यक्ति पहले से ही खुद भी समझता है, और उन गलतियों को प्रकट नहीं करना जो व्यक्ति पहले कर चुका है या जो संवेदनशील मुद्दे हैं। यदि तुम इस तरह से कार्य करते हो तो इससे दूसरे व्यक्ति को क्या लाभ होता है? शायद तुमने उसका अपमान नहीं किया या उसे अपना दुश्मन नहीं बनाया है, लेकिन तुमने जो किया है उससे उसे कोई मदद या लाभ नहीं हुआ है। नतीजतन यह वाक्यांश की कभी दूसरों की कमियाँ उजागर मत करो, अपने आप में टालम टोल और कपट का एक रूप है। तुम एक दूसरे के साथ ईमानदारी से व्यवहार नहीं कर सकते। यह कहा जा सकता है कि इस तरह से कार्य करना बुरे इरादों को आश्रय देना है। यह दूसरों के साथ बातचीत करने का उचित तरीका नहीं है। अविश्वासी तो कभी दूसरों की कमियाँ मत उजागर करो को ऐसे देखते हैं जैसे एक नेक गुण वाले व्यक्ति को यही करना चाहिए। यह स्पष्ट रूप से दूसरों के साथ बातचीत करने का एक कपटपूर्ण तरीका है जिसे लोग अपनी रक्षा के लिए अपनाते हैं। यह बातचीत का बिल्कुल भी उचित तरीका नहीं है। दूसरों की कमियों को कभी उजागर ना करना स्वयं में कपट है। शायद दूसरों की कमियाँ उजागर करने में एक गुप्त इरादा है। पहले मेरी स्थिति भी तुम्हारी जैसी थी। मुझे लगता था कि दूसरों की समस्याएँ बताने का मतलब उनकी कमियाँ उजागर करना है जिससे वे आहत होते हैं। मुझे लगता था ऐसा करने से दुश्मन बनेंगे और आपसी रिश्ते बिगड़ेंगे। अब समझती हूँ कि ये नजरिया गलत था और मैं चीजों को ईश वचनों के अनुरूप नहीं देखती थी। परमेश्वर चाहता है कि हम ईमानदार रहें और आपस में निष्कपट व्यवहार और मदद करें। जब हम दूसरों को अपने भ्रष्ट स्वभाव के कारण सिद्धांतों का उल्लंघन करते देखते हैं, तो हमें सत्य के अनुरूप उनकी समस्या बताकर खुद को जानने में उनकी मदद करनी चाहिए। भले ही निपटा जाना और उजागर होना असहनीय हो, ऐसा करना पड़ता है ताकि व्यक्ति खुद को जान सके। यही वास्तविक करुणा और मदद है। यही कलीसिया के कार्य की रक्षा है।
तथाकथित कमियाँ उजागर करना वास्तव में सच्ची मदद करना नहीं है, बल्कि इसमें निजी स्वार्थ और पूर्वाग्रह भरे होते हैं। कमियाँ और बुराइयाँ उजागर करना भ्रष्ट स्वभाव पर निर्भर करता है। ये दूसरों को आहत या शर्मिंदा करने के लिए हमला करने, आलोचना करने और नीचा दिखाने का काम करता है। ये इंसान को सिर्फ पीड़ा और नकारात्मकता देता है। मैंने देखा कि झोंफांग नाम व रुतबे के लिए मसीह विरोधी रास्ते पर थी और कलीसिया का कार्य प्रभावित कर रही थी। मेरी संगति व आलोचना उसे आत्मचिंतन कर रास्ता दिखा सकती थी। उसकी मदद करके कलीसियाई कार्य सुरक्षित रहता। ये एहसास होने से मुझे थोड़ी रोशनी और सुकून मिला। अब मैं गलत नजरिए से बेबस नहीं थी। मैंने ईश वचनों का एक और अंश पढ़ा, जिसने दूसरे भाई बहनों के साथ व्यवहार के सिद्धांतों को स्पष्ट कर दिया। परमेश्वर के घर में लोगों के साथ कैसा व्यवहार किया जाए, इसके लिए क्या सिद्धांत हैं? तुम्हें सभी के साथ सत्य के सिद्धांतों के अनुसार व्यवहार करना चाहिए और प्रत्येक भाई बहन के साथ उचित व्यवहार करना चाहिए। उनके साथ उचित व्यवहार कैसे करें? यह आधारित होना चाहिए परमेश्वर के वचनों पर और इस पर कि परमेश्वर किन लोगों को बचाता है, किन्हें निष्कासित करता है, किन्हें पसंद करता है और किन से घृणा करता है। ये सत्य के सिद्धांत हैं। भाई बहनों के साथ प्रेमपूर्ण सहयोग, पारस्परिक स्वीकार्यता और धैर्य के साथ व्यवहार करना चाहिए। कुकर्मियों और गैर विश्वासियों की पहचान कर उन्हें अलग कर दिया जाना चाहिए और उनसे दूर रहना चाहिए। तुम ऐसा करते हो तभी तुम लोगों के साथ सिद्धांतों के साथ व्यवहार करते हो। हर भाई बहन में क्षमता और कमियाँ होती हैं और उनके स्वभाव में भी भ्रष्टता होती है। इसलिए जब लोग साथ हों तो उन्हें प्यार से एक दूसरे की मदद करनी चाहिए। उनमें स्वीकार करने का भाव और धैर्य होना चाहिए। उन्हें ना तो मीन मेख निकालनी चाहिए और ना ही बहुत कठोर होना चाहिए। तुम्हें ये देखना होगा कि परमेश्वर अज्ञानी और मूर्ख लोगों के साथ कैसा व्यवहार करता है। वह अपरिपक्व अवस्था वाले लोगों के साथ कैसे पेश आता है। वह मनुष्य के भ्रष्ट स्वभाव के सामान्य प्रकटीकरण से कैसे पेश आता है और दुर्भावनापूर्ण लोगों के साथ किस तरह का व्यवहार करता है। परमेश्वर अलग-अलग तरह के लोगों के साथ अलग-अलग ढंग से पेश आता है। उसके पास विभिन्न लोगों की बहुत सी परिस्थितियों को प्रबंधित करने के भी कई तरीके हैं। तुम्हें इन सत्यों को समझना होगा। एक बार जब तुम इन सत्यों को समझ जाओगे, तब तुम मामलों को अनुभव करने का तरीका जान जाओगे और लोगों के साथ सिद्धांतों के अनुसार व्यवहार करने लगोगे।
ईश वचनों से मैं भाई बहनों की मदद करने के सिद्धांतों को समझ गई। शैतान की भ्रष्टता के कारण हम भी भ्रष्ट स्वभाव के हो जाते हैं। कर्तव्य पालन में भ्रष्ट स्वभाव उजागर होने की बात करें तो अगर काम पर असर नहीं पड़ा है या व्यक्ति के आध्यात्मिक कद का विकास नहीं हुआ है तो आप उसकी भ्रष्टता का इस्तेमाल मनमाने ढंग से उसे उजागर या आहत करने के लिए नहीं कर सकते। ऐसे में सकारात्मकता से संगति और मदद के लिए करुणा का सहारा लेना चाहिए। लेकिन जो लोग मसीह विरोधी राह पर चलकर या भ्रष्ट स्वभाव से कलीसियाई काम बिगाड़ते हैं, अगर सकारात्मक संगति का कोई नतीजा ना मिले तो काट छांट और निपटान कर उनके बर्ताव का विश्लेषण करना चाहिए, ताकि वे अपनी समस्या का सार जानकर सच्चा पश्चाताप कर सकें। उजागर ना किए जाने पर वे ना तो आत्मचिंतन कर पाएँगे, ना अपनी समस्या जान सकेंगे और कलीसिया का काम बिगाड़ते रहेंगे। लोगों की मदद उनके सार आध्यात्मिक कद और खास पृष्ठभूमि के अनुसार की जानी चाहिए। ऐसा ना हो कि हम लोगों की समस्याओं का तुरंत विश्लेषण करने लगें। ना ही हमें हमेशा सहनशीलता और धैर्य दिखाना चाहिए। कुछ चीजें काम पर असर नहीं डालती और इनमें धैर्य रखना चाहिए, लेकिन कुछ चीजें काम में खलल डालती हैं और इन मामलों में लोगों को उनकी आध्यात्मिक कद के अनुरूप उचित कदम उठाकर उजागर करना और निपटा जाना जरूरी है। इससे भाई बहन अपनी भ्रष्टता को जानकर पश्चाताप करने, खुद को बदलने और सिद्धांतों के अनुरूप कार्य करने में सक्षम रहते हैं। ऐसी संगति लोगों की मदद करती है और कलीसियाई काम के लिए हितकर होती है। ये बोध होने से मेरे मन में रोशनी आ गई और मैंने झोंगफांग की समस्याएँ उजागर करते हुए उसे एक पत्र लिखा। बाद में उसने मेरे पत्र के जवाब में लिखा, मुझे उजागर करने के लिए शुक्रिया। मैंने ऐसी गंभीर समस्याओं की उम्मीद नहीं की थी। मुझे हमेशा ये तो लगता था कि मुझमें थोड़ी सी भ्रष्टता है, लेकिन अगर मैं आत्मचिंतन करती हूँ तो सब ठीक ही है। मैं मसीह विरोधी रास्ते पर होने और अपनी मानवता में समस्याएँ होने को लेकर बिल्कुल अनजान थी। तुम्हारी संगति और विश्लेषण से लगता है कि तुम नेक नीयत से मेरी मदद करना चाहती हो। मैं इसे स्वीकारने और आत्मचिंतन करने के लिए तैयार हूँ। उसका जवाब पढ़कर मैं भावुक हो गई। मुझे एहसास हुआ कि ईश वचनों का अभ्यास कर मेरे साथ दूसरों को भी फायदा हुआ। इससे मेरे दिल को सुकून और चैन मिला।
इस अनुभव से मैंने देखा कि लोगों की कमियों का मजाक नहीं उड़ाना चाहिए, जैसे विचारों पर भरोसा करने के कारण शैतान मुझे नुकसान पहुंचा रहा था। मैं खुदगर्जी और धोखेबाजी की जिंदगी जी रही थी। अब मैं स्पष्ट समझती हूँ कि सिर्फ परमेश्वर के वचन ही सत्य हैं और सिर्फ इन्हीं के अनुसार चीजें संभालकर हम इंसानों की तरह जी सकते हैं। मेरा अनुभव काफी सतही था। अगर तुम्हारे पास कोई और अंतर्दृष्टि हो तो लिखना। चेंशी, 10 सितंबर 2022। इस पत्र में बस इतना ही। देखने के लिए धन्यवाद। हम फिर मिलते हैं।